हर खबर पर पैनी नजर, आपका स्वागत है ekhabar पर, जहां हम आपको लाते हैं ताजातरीन अपडेट्स सीधे और बेबाक अंदाज में। नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे मामले की बात करेंगे जिसने दिलों को झकझोर दिया है। ये घटना है इंडियन आर्मी के वेटनरी जवान प्रेमरंजन कुमार पर हुए जानलेवा हमले की। प्रेमरंजन कुमार, जो भदसरा थाना पाली, जिला जहानाबाद के निवासी हैं और वर्तमान में हरियाणा के हिसार में तैनात हैं, अपने परिवार से मिलने अपने ससुराल चढ़ता, जिला गया में पहुंचे थे। दिवाली और छठ पूजा का पर्व मनाने का इरादा लेकर जब वह वहां पहुंचे तो अचानक ही उन पर हमला हो गया। प्रेमरंजन के मुताबिक उन पर हमला उनके ससुराल वालों ने ही किया। हमले में उनके चचेरे साला बाबू, साडू मनीष शर्मा और साली मानसी कुमारी सहित कुछ अन्य रिश्तेदार शामिल थे। बताया गया कि लाठी डंडों से उन पर वार किया गया और उनकी गले में पहनी डेढ़ तोला की सोने की चेन उनकी साली ने छीन ली। इतना ही नहीं, उनके साडू मनीष ने उनका आर्मी पहचान पत्र भी छीन लिया और उन्हें धमकी दी। प्रेमरंजन का कहना है कि इस हमले में उन्हें गंभीर चोटें आईं। इस बीच गांव के मुखिया अनिल कोरमथु और कुछ अन्य स्थानीय लोग वहां मौजूद थे, जिन्होंने समय रहते उनकी जान बचाई। ये पहली बार नहीं है कि प्रेमरंजन को ससुराल वालों की ऐसी हरकतों का सामना करना पड़ा हो। उनके अनुसार उनकी पत्नी पूजा कुमारी पिछले दो वर्षों से बार बार अपने मायके जाती रही हैं, जिससे उनके रिश्तों में खटास आई है। प्रेमरंजन का दावा है कि उनके ससुराल पक्ष की ओर से उन पर आर्थिक दबाव भी डाला जा रहा था, जिसमें तीन लाख रुपए और महंगे उपहार शामिल थे। इस हमले के बाद प्रेमरंजन ने स्थानीय थाने में शिकायत दर्ज कराने की कोशिश की, लेकिन अब तक पुलिस की ओर से कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। थाना प्रभारी ने आश्वासन दिया है कि इस मामले की जांच एक नवंबर को होगी। प्रेमरंजन ने प्रशासन से गुहार लगाई है कि इस मामले में उचित कदम उठाए जाएं और उन्हें न्याय मिले। तो दोस्तों, ये घटना पारिवारिक विवाद का एक गंभीर उदाहरण है। प्रेमरंजन कुमार जैसे देश की सेवा में लगे जवान को ऐसे हालातों का सामना करना पड़े, ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। आपकी क्या राय है? क्या पुलिस और प्रशासन को इस मामले में तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए? अपनी राय हमें कमेंट्स में जरूर बताएं और जुड़े रहें हमारे चैनल ekhabar के साथ, ताकि आप हर जरूरी खबर से जुड़े रहें। हम हैं ekhabar, हर खबर पर पैनी नजर। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई खबर के साथ। है जिससे उनके रिश्तों में खटास आई है। प्रेमरंजन का दावा है कि उनके ससुराल पक्ष की ओर से उन पर आर्थिक दबाव भी डाला जा रहा था, जिसमें तीन लाख रुपए और महंगे उपहार शामिल थे। इस हमले के बाद प्रेमरंजन ने स्थानीय थाने में शिकायत दर्ज कराने की कोशिश की, लेकिन अब तक पुलिस की ओर से कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। थाना प्रभारी ने आश्वासन दिया है कि इस मामले की जांच एक नवंबर को होगी। प्रेमरंजन ने प्रशासन से गुहार लगाई है कि इस मामले में उचित कदम उठाए जाएं और उन्हें न्याय मिले। तो दोस्तों, ये घटना पारिवारिक विवाद का एक गंभीर उदाहरण है। प्रेमरंजन कुमार जैसे देश की सेवा में लगे जवान को ऐसे हालातों का सामना करना पड़े, ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। आपकी क्या राय है? क्या पुलिस और प्रशासन को इस मामले में तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए?
अपनी राय हमें कमेंट्स में जरूर बताएं और जुड़े रहें हमारे चैनल ekhabar के साथ, ताकि आप हर जरूरी खबर से जुड़े रहें। हम हैं ekhabar, हर खबर पर पैनी नजर। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई खबर के साथ।